आज जो मैं स्टॉक्स निकाला हूँ दोस्तों, पूरे ट्यूसडे मार्केट में 17 नवंबर 2020 ट्रेड करने के लिए बेस्ट स्टॉक्स है इंट्राडे के अंदर, वो भी आरएसआई के लेवल्स को पकड़ते हुए। तो अब आप क्या करिए दोस्तों, तीन चार इंडिकेटर पे काम करना छोड़ दीजिए, आरएसआई पे काम करिए। बेस्ट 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 इंडिकेटर है दोस्तों ये आप लोगों को डबल से ट्रिपल प्रॉफिट इंट्राडे में देने के लिए और बारी बार एक ही दिन में इंट्राडे में दो तीन बार प्रॉफिट बुक करने के लिए जो आगे चल के स्टॉक्स बताने वाला हूँ वो बेस्ट होने वाले हैं। और एक बात, इसके अंदर प्राइस मूवमेंट भी अच्छा होता है, प्राइस मूवमेंट को पकड़ के चलेंगे, आरएसआई इंडिकेटर एवरेज मूवमेंट को पकड़ के चलेंगे तो आप सभी को डबल से ट्रिपल प्रॉफिट इंट्राडे के अंदर भी होने वाली है। और एक बात दोस्तों, कभी भी तीन चार इंडिकेटर के पीछे मत भागिए। अगर आप बुलिंजर बैंड पे काम कर रहे हैं तो उस पर ही काम करिए, आरएसआई पे काम कर रहे हैं तो आरएसआई पे ही काम करिए, मैक्ड पे काम कर रहे हैं तो मैक्ड पे ही काम करिए, पर तीनों को क्लब करके ट्रेड करने की कोशिश मत करिए क्योंकि इसके अंदर कंफ्यूजन ही होगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा और आपको इंडिकेटर्स ऑसिलेटर समझ में ही नहीं आएंगे दोस्तों। तो देखिए, मेरे हिसाब से मैं कभी भी आरएसआई पे काम करता हूँ, सभी को आरएसआई पे ही काम करने के लिए बोलता हूँ। अभी तक मैंने कितने भी वीडियो अपलोड किए हैं पूरे आरएसआई लेवल को पकड़ते हुए आप सभी को डबल से ट्रिपल प्रॉफिट देते हुए आया हूँ दोस्तों। आज भी स्टॉक्स वैसे ही बताने वाला हूँ जो 17 नवंबर के लिए बेस्ट होने वाली है इंट्राडे के लिए। Hello everyone, मैं हूँ मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। आज मैं जो कैंडल चार्ट में बताने वाला हूं दोस्तों, आपको लर्निंग के लिए भी बेस्ट होगा, जो इंट्राडे के अंदर आपको हर वक्त काम आ सकता है। ये वाला स्ट्रैटेजी देख सकते हैं आप। इंट्राडे के अंदर दोस्तों पैनिक सिचुएशन भी बनती है, पर पैनिक होने से फ़ायदा तो हमारा होता नहीं, नुकसान ही होते रहता है। तो उसके हिसाब से भी हम लोग देखेंगे तो आरएसआई पे ये लेवल्स बेस्ट होंगी ट्रेड करने के लिए। आज के वीडियो में पूरे मैं वही लेवल्स बताने वाला हूँ आप सभी को। आप देख सकते हैं कभी भी अप ट्रेंड लाइन के बाद हम लोग डिलीवरी कॉल्स में देखेंगे तो बॉटम ट्रेंड लाइन पकड़े तो ही उसके अंदर रिवर्सल देखने को मिलती है, पर इंट्राडे के अंदर वो वाला स्ट्रैटेजी काम नहीं करेगा। इंट्राडे के अंदर रिवर्स स्ट्रैटेजी काम करेगा। रिवर्स स्ट्रैटेजी किसे कहते हैं दोस्तों, अगर यह अप ट्रेंड लाइन पकड़ रहा है तो हम लोग इसके अंदर रिवर्सल जाता हुआ सिक्सटी, सिक्सटी जो एवरेज मूवमेंट दिख रहा है, अगर हम लोग ऊपर सेलिंग पोजीशन ले रहे हैं तो 60 पे ही एग्जिट करना होगा, क्योंकि एक आध बार अप ट्रेंड लाइन लगने के बाद बॉटम ट्रेंड लाइन जाने के लिए एक हफ्ता या तीन दिन का टाइम लेता है, इमीडिएट बॉटम ट्रेंड लाइन नहीं जाता है। तो अगर हम लोग बॉटम पे भी काम कर रहे हैं, ऊपर जाता हुआ हम लोग 50 R S I 50 level mid range of 60 to 40 exit करके चलेंगे। हम लोग इंट्राडे के अंदर। ऐसा ट्रेड करेंगे तो ही हमें आरएसआई पे प्रॉफिट बुकिंग होगा। अगर हम सोचे हैं अप ट्रेंड लाइन इंट्राडे में लग गया है, रिवर्सल जाता हुआ हम लोग एग्जिट करेंगे दोस्तों, वैसे नहीं करना चाहिए। और एक बात, जो भी स्टॉक पकड़ रहे हैं, आज मैं अब आरबीएल पे बात कर रहा हूँ, तो आरबीएल का प्राइस मूवमेंट क्या होता है? आरबीएल का इंट्राडे प्राइस मूवमेंट होता है दोस्तों फोर टू सेवन रुपीज। अगर हम लोग इंट्राडे के हिसाब से प्राइस मूवमेंट के हिसाब से भी काम करेंगे तो इस स्टॉक में तीन रुपए के हिसाब से तीन रुपए के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे तो हमें बॉटम ट्रेंड लाइन पे बाइंग लिए हैं, ऊपर जाता हुआ फिर से इसने बॉटम ट्रेंड लाइन पकड़ लिया तो हम लोग इसके अंदर थ्री रुपीज़ के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे। मिड रेंज ऑफ फोर्टी टू फिफ्टी जाने लगा तो हम लोग इसके अंदर टू टू थ्री रुपीज़ के अंदर प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग थ्री रुपीज़ का एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चल रहे हैं। तो देखिए ट्यूसडे के दिन कैसे ट्रेड करें दोस्तों, same price movement, same stock, same levels आपको मैं करके बताता हूं। अभी आप देख सकते हैं ट्यूसडे के दिन कैसे ट्रेड करना है। पहली बात, इसके अंदर जो रैली आपको देखने को मिली 185 से देखने को मिली, 195 से देखने को मिली, और ये जो गैप अप ओपनिंग देखने को मिला वो भी स्टॉक क्लोज करके चल रहा है और बहुत शातिर तरीके से। ये तो मुहूर्त ट्रेडिंग का कैंडल है जो हमें काम आने वाले नहीं है दोस्तों, उसके हिसाब से हम लोग थोड़ा पीछे वाला कैंडल देख लेंगे। और इसके अंदर जो इधर कंसोलिडेशन इंट्राडे में दोस्तों, इंट्राडे वीकली कंसोलिडेशन लेवल बना रहा है, इसके अंदर अभी स्टैंडर्ड नहीं बना है स्टॉक। और आप इंट्राडे का कैंडल चार्ट देख रहे हैं तो उसके अंदर देखिए प्राइस मूवमेंट ये कहाँ से बढ़ा, देखिए 197 से लेके आपको 207 का रैली आप देख सकते हैं, पूरा टेन रुपीज़ का प्राइस मूवमेंट। अगर हम लोग इधर बाइंग लेते, जैसे मैंने आपको अभी बताया है, हम लोग नीचे बाइंग लेते, ऊपर जाता हुआ हम लोग इसके अंदर थ्री टू फाइव रुपीज़ में एग्जिट करते। अगर मिड रेंज में ट्रेड कर रहा है तो टू रुपीज़ में एग्जिट करते। तो कहाँ से भी देखे हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग तो देखने को पक्का मिलेगी। और एक बात है दोस्तों, इसके अंदर ये ऑलरेडी अप ट्रेंड लाइन सिक्सटी पे ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हैं अप ट्रेंड लाइन सिक्सटी पे ट्रेड कर रहा है और नीचे जाते हुए सिक्सटी लेवल पकड़ रहा है। अगर ये ट्यूसडे के दिन अप ट्रेंड लाइन लग गया तो आपको दो सौ आठ और दो सौ नौ देखने को मिलेगा, जिधर आप सेलिंग पोजीशन लेके दो सौ छह के पास एग्जिट हो जाएंगे दोस्तों। और एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है तीन रुपए के हिसाब से। ये दूसरा स्टॉक है दोस्तों ICICI bank limited. ICICI bank limited बहुत वॉलेटिलिटी के साथ मार्केट में ट्रेड करता है। इसका प्राइस मूवमेंट होता है दोस्तों फोर्टीन टू नाइनटीन रुपीस का इंट्राडे प्राइस मूवमेंट होता है। सेम स्ट्रैटेजी दोस्तों, अप ट्रेंड लगने के बाद बॉटम ट्रेंड तो कौन सा भी स्टॉक इमीडिएट इंट्राडे में तो नहीं लगता। अगर लग रहा है तो ठीक है, नहीं लग रहा है तो क्या बताया था अब तक आपको मैंने, अगर ऊपर अप ट्रेंड लाइन में सेलिंग पोजीशन ले रहे हैं तो R S I sixty, sixty level जाता हुआ एग्जिट करेंगे। अगर बॉटम ट्रेंड लाइन पे ट्रेड कर रहे हैं, अप ट्रेंड जाता हुआ sixty two forty fifty, fifty आरएसआई लेवल पे एग्जिट करेंगे। ये बात मैंने आपको अभी तक बताई थी और बार-बार बता रहा हूँ क्योंकि आपको समझ में आ जाए कि इंट्राडे के अंदर विदाउट रिस्क कैसे काम करते हैं। अगर हम लोग इसके अंदर वीकली मंथली टारगेट्स लगा रहे हैं तो स्टॉक पूरा का पूरा रिवर्सल में ही है दोस्तों, अभी कुछ भी मूवमेंट नहीं है इसके अंदर। आप आईसीआईसीआई बैंक के अंदर ट्यूसडे के दिन सेलिंग पोजीशन लेके बेफिक्र होके चल सकते हैं। अप ट्रेंड जाता हुआ दिखा, क्योंकि ऑलरेडी तो अप ट्रेंड लाइन पे ही है, इसे अगर ये रिवर्सल तो 60 भी पकड़ चुका है, फिर से अप ट्रेंड लाइन जाता हुआ दिखा, आप ले लीजिए इसके अंदर eight seven four, four eighty seven और 489 का इंट्राडे सेलिंग पोजीशन ले सकते हैं। इसके अंदर आपको सेवन रुपीस के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करनी है, क्योंकि इसके अंदर 14 टू 17 रुपीस का इंट्राडे प्राइस मूवमेंट होता है। अगर हम 17 भी लगा लेंगे तो इंट्राडे के अंदर एवरेज 60 टू 50 भी आने लगा। आप लोग डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट कर सकते हैं दोस्तों। इसके अंदर फाइव रुपीस का प्रॉफिट बुकिंग देख के एग्जिट हो जाइए। एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे हो तो भी फाइव रुपीस का प्रॉफिट बुकिंग देखिए। अगर आप नो एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे हैं, स्टॉक ऑलरेडी गिर रहा है, तो इसके अंदर भी आप फाइव रुपीस के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर सकते हैं दोस्तों। कभी भी मैं आपको जब बेस्ट स्टॉक्स निकालता हूं इंट्राडे के लिए, हफ्ते में एक आध बार, दो बार, तीन बार ही वीडियो अपलोड करता हूं, पूरा हफ्ता नहीं करता हूं। तो आप क्या करिए दोस्तों, बुक पेन ले लीजिए। अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो लेवल स्ट्रैटेजीज पूरे लिख लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इंट्राडे में भी आरएसआई पे कैसे काम करते हैं। और एक बात, अगर आप इसके अंदर फ्यूचर सेल लेना चाह रहे हैं तो भी ले सकते हैं और पीई भी ले सकते हैं दोस्तों, ऑप्शन ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। देखिए इसके अंदर जो गैप अप ओपनिंग दिख रही है इंट्राडे में, स्टॉक 100% रिवर्सल करेगा। अगर हम लोग अगले हफ्ता, उसके अगले हफ्ता भी लेवल्स देखने को मिलेंगे तो हमें 460 भी देखने को मिलेगा। अगर रिवर्सल जाता हुआ दिखा 445 भी नए लेवल्स बताएगा आईसीआईसीआई बैंक, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक के अंदर पूरी अप ट्रेंड रैली है, रिवर्सल में रैली अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है। उसके हिसाब से देखेंगे तो भी इसके अंदर रिवर्सल आने वाली है दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
ये तीसरा एंड फाइनल स्टॉक है इंट्राडे के लिए। क्यों दोस्तों? क्योंकि एक वीडियो में मैं देखिए जो कम से कम कैपिटल है वो लोग भी स्ट्रैटेजी मेंटेन कर सके और वो लोग भी ट्रेड कर सके। जिनके पास ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल होता है आप भी ट्रेड कर सके, सभी ट्रेड कर सके। इसीलिए मैं तीन लेवल के स्टॉक बताता हूँ जो।
150 टू 200, 200 टू 250 और इसके अंदर 250 टू 400, 400 टू 500 लेवल का स्टॉक होंगे जो बिलो 500 होंगे, जिसमें सभी लोग एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करते हुए इंट्राडे के अंदर डबल प्रॉफिट कमाए। मैं वैसे ही स्टॉक बताता हूँ, उसके अंदर एक बेस्ट स्टॉक है ITC limited. ITC limited one day candle chart के अंदर ऑलरेडी ओवरबॉट जोन 80 पे जा रहा है, 70 लेवल ब्रेक करके 80 पे जाके रिवर्सल हुआ है दोस्तों, ठीक है। उसके हिसाब से रिवर्सल रिकवरी अगर हमें देखने को मिली, अगर हमें रिवर्सल रिकवरी देखने को मिली आईटीसी में, तो वो इंट्राडे से ही स्टार्ट होगा। इंट्राडे से क्यों स्टार्ट होगा? क्योंकि इसका प्राइस मूवमेंट फोर रुपीज़ से लेके फाइव रुपीज़ का फाइनल है दोस्तों इसका प्राइस मूवमेंट। इसके प्राइस मूवमेंट के हिसाब से हम लोगों को 189 में ट्यूसडे के दिन, ट्यूसडे के दिन सेलिंग पोजीशन लेके चलना होगा। और एक बात, इसके अंदर जो भी रैली देखने को मिली अप ट्रेंड रैली ही देखने को मिली, पर अप ट्रेंड रैली हमें कैंडल्स में दिख रही है, पर मेन फीचर हमें दिख के आएगा आरएसआई के अंदर, क्योंकि इसके अंदर आप देख सकते हैं ये सेलिंग पे जा रहा है तो ये आरएसआई भी लेवल नीचे जा रहा है, पर कैंडल हमें अप ट्रेंड में दिख रहा है। ऐसे ही कैंडल में कंफ्यूजन होता है दोस्तों, तो देखिए कंफ्यूज मत होइए। इसके अंदर फोर टू फाइव रुपीज का इंट्राडे प्राइस मूवमेंट होता है, उसके हिसाब से ट्रेड करेंगे तो 189, 189 में इसके अंदर सेलिंग पोजीशन लगाइए, 186 में इंट्राडे में एग्जिट हो जाइए दोस्तों। अगर ये 189 के ऊपर जाने लगा प्राइस मूवमेंट के हिसाब से तीन रुपए का एवरेज स्ट्रैटेजी आपको जैसे आरबीएल में बताया था वैसे ही एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है। ऑलरेडी 60 का लेवल लेके चल रहा है, अप ट्रेंड लाइन जाता हुआ अप ट्रेंड ब्रेक करेगा तो भी तीन रुपए का एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन होगा, रिवर्सल जाता हुआ आपको तीन रुपए का प्रॉफिट बुकिंग होगा आईटीसी लिमिटेड के अंदर। आप उसके हिसाब से ही ट्रेड करिए दोस्तों। इजी से easy level and best level, best opportunity है इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए। यही लेवल्स पकड़ के लिए प्रॉफिट बुकिंग आपको पक्की है दोस्तों।